हरी इस दुनिया में बहुत सारे देश हैं और हर देश अपनी एक अलग पहचान के लिए जाना जाता है पर इस दुनिया में एक देश ऐसा भी है जिसकी पहचान सिर्फ इतनी है कि वह महंगी चीजों को कॉपी करता है जि हा दोस्तो हम बात कर रहे हैं चाइना देश की जो अपने डब्लिकेट कॉपेट प्रोडक्ट्स के लिए पुरी दुनिया में बदनाम है तो चलिए जानते हैं चाइना के दुरॉर कॉपी किएगे कुछ प्रोडक्ट्स हलो दोस्तो मेरा नाम अभिशेक है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नौलेज टॉक्स को स्टारबक्स की कॉपी स्टारबक्स एक मशूर कॉफी ब्रांड है जो दुनिया भर में अपनी टेस्टी कॉफी के लिए जाना जाता है स्टार्बक्स के हेड़कॉर्टर्स आपको मिलेंगे वाशिंग्टन डीजी में अगर हम स्टार्बक्स की बात करें तो यह है एक वर्ड लार्जस कॉफी हाउस चेन है जिसके दुनिया भर में लगबग 32,660 स्टोर्स हैं जोकी लगबग 83 कंट्री में available हैं रॉल रोईस फेंटम की कहपी रॉल्स रोईस एक प्रिटिक, लग जड़री और्टमोबाईल कंपनी है जो कार्स बनाती हैं जिसके फांडर्स हैं हैंन्री रोइस और चार्ल्स रॉड्स Rolls-Royce Company ही Rolls-Royce Phantom कार बनाती है Rolls-Royce Phantom अपने आप में ही एक पेमिसाल कार है इसके डिजाइन और स्पीड को देखते हुए यह दुनिया की कुछ सबसे महगी कारों में गिनी जाती है इनी सब विशेषताओं को देखते हुए चीन की एक कंपनी ने रॉल्स रोयस फेंटम की कॉपी कर ली और अपने यहां बना डाला गिली जीई गिली जीई को अगर आप दूर से देखते हैं तो यह है रॉल्स रोयस फेंटम के जैसे ही दिखाई देती है पर इसकी headlights थोड़ी सी बड़ी होती है और गिली जीई कार में रॉल्स रोयस की तरह ही कार के बॉनट पर एक logo भी निकलता है अलाकि गिली जीई रॉल्स रोयस फेंटम की तुलना में काफी सस्ती है परन्तु गिली जीई में रॉल्स रोयस कार जैसा engine नहीं है और ना ही Rolls Royce जैसी प्रतिष्ठा है तो अगर आपको भी एक Rolls Royce कार खरीदनी है तो उसके लिए आपको एक मोटी रखम तो चुकानी ही पड़ेगी Oreo की कॉपी Oreo एक American Cookies Company है जिसकी स्थाफना 6 March 1912 को हुई थी Oreo एक 100 साल पुरानी कमपनी है जो अपने क्रीमी कुकीज के लिए दुनिया भर में जानी जाती है अगर आप चाइना में है और आपका Oreo खाने का मन हुआ तो वहाँ आपको Oreo नहीं मिलेगा पर हाँ इसकी सस्ती कॉपी बोरियो ज़रूर मिल जाएगी जी हाँ दोस्तो बोरियो जो की Oreo का ही एक डुब्लिकेट वर्जन है जो चाइना में बनाया जाता है बोरियो बिस्किट का नाम और इसका रहे पर पूरी ही तरीके से बोरियो बिस्किट की कॉपी के एफसी की कॉपी के एफसी मतलब केंटिकेट फ्रेड चिकन यह है एक American Fast Food Restaurant Chain है जिसके Headquarters आपको मिलेंगे Dallas, Texas, United State of America में सेल के मामले में यह है दुनिया की Second Largest Restaurant Chain है इसके Founder है Sandras, Cod & Kev जिसकी स्थापना 20 March 1930 को हुई थी इसके Main Products है Fried Chicken, Hamburger, Chicken Sandwich, ETC और चाइना को तो अमेरिका की सभी कंपनियों से कुछ जादा ही लगाओ है इसलिए उसने इस कंपनी की भी कॉपी कर ली और अपने यहां बना डाला OFC मगर यह क्या दोस्तो चाइना को अमेरिकन कंपनीज के साथ साथ अमेरिकन प्रेजिडेंट से भी कुछ जादा ही लगाओ है तभी तो उसने OFC की फुल फॉर्म रखी है ओबामा फ्रैट चिकन जिस स्पीड से चाइना अमेरिकन कंपनीज की कॉपी कर रहा है उस स्पीड से तो लगता है आने वाले समय में आपको ट्रम्प फ्रैट चिकन और जो बाइडन फ्रैट चिकन भी देखने को जरूर मिलेंगे बीटू स्टिल्थ एरक्राफ्ट बॉम्बर की कॉपी यह एक फिफ्ट जनरेशन का स्टिल्थ बॉम्बर है जिसे अमेरिकन कंपनीज ने बनाया है बीटू बॉम्बर की खास बात यह है कि यह अपने साथ अधिक्तम प्रकार के वैपन्स और न्यूकलर वैपन्स को ले जा सकता है इसकी हतियार ले जाने की शम्ता बहुत अधिक है यह 50,000 फीट की उचाई से उड़कर बॉम्बिंग कर सकता है यह एक बार फ्यूलिंग से 11,000 किलोमेटर तक जा सकता है और अगर इसे हवा में दुबारा फ्यूलिंग की जाए तो यह 20,000 किलोमेटर तक जा सकता है यह अधिक्तम 1,70,600 किलोग्राम वेट कैरी कर सकता है इनी सब खुबियों को देखते हुए चालाक चीन ने इस एरक्राफ्ट का मोडल और तकनी दोनों कोपी कर लिए और अपने यहां बना दी पीटू बंबर की एक सस्ती कोपी जिसका नाम है H20 स्टिल्थ बंबर पर H20 स्टिल्थ बंबर की वैपन कपैसिटी बहुत ही कम है और इसकी स्पीड और दिप्तम दूर तक जाने की शमता भी B2 बंबर से काफी कम है हालाकि चीन दावा करता है कि उसका H20 किसी भी थरास से कम नहीं है पर यह सिर्फ एक चीन के खोकले दावे है H20 बंबर की पैचान सिर्फ इतनी है कि यह B2 बंबर की एक सस्ती काफी है